तो गाइज आज हम सबसे पहला पॉइंट पढ़ने वाले हैं स्वस्थ वृत्त का, जो कि है डेफिनेशन ऑफ स्वस्थ, स्वास्थ्य और स्वस्थ वृत्त। तो मैंने जो बुक यूज़ करी है वो है sarvesh अग्रवाल की स्वस्थ विज्ञान की। ये आपके पार्ट ए के लिए बेस्ट बुक है जो कि आप यूज़ कर सकते हो। तो इसमें सब सिलेबस वाइज है, बस आपको पॉइंट्स मार्क करने हैं। तो जैसे कि मैंने हाईलाइट करके रखा है पहले से ही, स्वस्थ एवं स्वास्थ्य की परिभाषा और स्वस्थ वृत्त की परिभाषा। अब हम दोनों पढ़ेंगे। तो चक्रपाणि ने चरक संहिता की व्याख्या में लिखा है कि सुष्ठु निर्विकारत्वेन अवतिष्ठति इति स्वस्थः, स्वस्थस्य भावः स्वास्थ्य। तो सुष्ठु निर्विकारत्वेन अवतिष्ठति इति स्वस्थः, जो व्यक्ति विकार रहित अवस्था में स्थित हो। सुष्ठु निर्विकार मतलब कि ऐसा व्यक्ति जो निर्विकार हो, ठीक है, व्यक्ति विकार रहित अवस्था में स्थित हो उसे स्वस्थ कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? स्वस्थ कहते हैं। तथा स्वस्थ व्यक्ति के भाव को ही स्वास्थ्य कहते हैं। और ये जो स्वस्थ होने का एक भाव है, जो ये स्वस्थ होने का भाव है, ये जिस व्यक्ति में होता है उसे क्या कहते हैं? स्वास्थ्य कहते हैं। तो इन दोनों का क्या मतलब हुआ? स्वस्थ का मतलब हुआ हेल्दी और स्वास्थ्य का मतलब हुआ हेल्थ। इसके बाद आता है स्वस्थवृत्त की परिभाषा। तो स्वस्थवृत्त की परिभाषा में हमें क्या लिखना है? स्वस्थवृत्त दो शब्दों से मिलकर बना है, स्वस्थ एवं वृत्त। अर्थात स्वस्थ होने के लिए जो व्यवहार किया जाता है वह स्वस्थ विषय के अंतर्गत आता है। तो स्वस्थ वृत्त का मतलब क्या होता है कि हमें स्वस्थ रहने के लिए ऐसे वृत्त को अपनाना है, कि स्वस्थ रहने के लिए ऐसे व्यवहार को अपनाना है, ऐसे आहार विहार को अपनाना है जिससे कि हम हमारा स्वास्थ्य मेंटेन हो सके, हमारी हेल्थ मेंटेन हो सके। ओके, तो स्वस्थ दो शब्दों से मिलकर बना है, स्वस्थ एवं वृत्त। अब जैसे ही आप परिभाषा, आपके पास क्वेश्चन आता है कि आपको परिभाषा लिखनी है, तो आप पहले उस जो शब्द है उसका विच्छेद कर देंगे। तो स्वस्थ अलग लिख देंगे, वृत्त अलग लिख देंगे। तो स्वस्थ वृत्त दो शब्दों से मिलकर बना है, स्वस्थ एवं वृत्त, अर्थात स्वस्थ रहने के लिए किए जाने वाला व्यवहार यानी कि आहार विहार, उसे स्वस्थ कहा जाता है। ठीक है, उसके बाद इसके लिए एक श्लोक दिया गया है, स्व अस्मिन स्थाने स्व अस्मिन कर्माणि स्वस्वरूपे स्थीयते तत्वृत्तम स्वस्थवृत्तम। तो कहने का मतलब क्या हुआ कि आहार विहार जिसको करने से दोष, धातु, मल अपने अपने स्थान पर रहें, स्व अस्मिन स्थाने, अपने अपने स्थान पर रहें, ठीक है। हमें क्या करना है? हमें स्व अस्मिन कर्माणि, हमें ऐसे कर्म करने हैं जिससे कि हमारे दोष धातु मल अपने अपने स्थान पर रहें। स्वसु रूपे स्थीयते, अपने अपने स्थान पर रहें। तत्वृत्तम स्वस्थवृत्तम, उसी को कहा जाता है स्वस्थवृत्तम। आहार विहार करना है ऐसा जिसको करने से दोष धातु मल जो भी हैं वो अपने अपने स्थान पर रहें, यानी कि दूषित ना हो, अपने अपने कार्य को करें। और क्या करें? अपने अपने कार्य करें एवं अपनी प्राकृतिक रूप में रहें का पालन करना ही स्वस्थवृत है। हमें ऐसे आहार विहार का पालन करना है कि जिससे कि हमारे दोष धातु मल जो ये तीन है ये अपने अपने स्थान पर रहें। स्व अस्मिन स्थाने स्व अस्मिन कर्माणि, जो दोष धातु मल है हमें ऐसा आहार विहार करना है जिससे कि जो दोष धातु मल है वो अपने स्थान पर रहें, अपने कार्य करें। स्व अस्मिन कर्माणि स्वस्वरूपे स्थीयते, अपनी जगह पर बने रहे। तत्वृत्तम स्वस्थवृत्तम, तो वो जो हम पालन करेंगे उसको बोलेंगे हम स्वस्थवृत्त, ठीक है। तो ये तीन डेफिनेशंस अभी तक हमने करी हैं। हमने अभी सिलेबस का पहला पॉइंट कवर किया है जो कि है डेफिनेशन ऑफ स्वस्थ, स्वास्थ्य एंड स्वस्थ वृत्ता। उसमें हमने ये पढ़ा है जिसमें कि हमने दो श्लोक पढ़े हैं, सुष्ठु निर्विकारत्वेन अवतिष्ठति इति स्वस्थः स्वास्थ्यस्य भावः स्वस्थ। ये आपकी चॉइस है, अगर आपको श्लोक याद होते हैं तो वेल एंड गुड, आप इसे याद कर सकते हैं, आप दोनों श्लोक याद कर सकते हैं, और अगर आपको नहीं होते हैं तो आप ये छोड़ सकते हैं, आप सिर्फ परिभाषा याद कर सकते हैं। स्वस्थ का मतलब क्या होता है, आप अपने माइंड में ये बिठा लें कि स्वस्थ का मतलब होता है हेल्दी, ठीक है, और स्वास्थ्य का मतलब होता है हेल्थ, और उसके अकॉर्डिंग अपनी डेफिनेशन बनाएं, ठीक है, अगर आपको याद नहीं रहता है क्योंकि वर्ड्स काफी सिमिलर है, ओके। उसके बाद हम स्वस्थवृत्त में आपको जैसी स्वस्थवृत्त की परिभाषा लिखने के लिए कहा जाए, सबसे पहले आप इसका संधि विच्छेद कर दें कि स्वस्थ का मतलब होता है कि स्वस्थ वृत्त का मतलब होता है कि ऐसा व्यवहार किया जाए, ऐसा वृत्त अपनाया जाए, ऐसा आहार विहार किया जाए जिससे कि हम स्वस्थ रह सके, तो उसे बोलते हैं स्वस्थ वृत्त, ओके। तो ऐसा आहार विहार करना है जिससे कि दोष धातु मल जो भी है वो अपने अपने स्थान पे रहें, अपने अपने कार्य को करें, अपने प्राकृतिक रूप में रहें, और उसे ही कहा जाता है स्वस्थ वृत्त, ठीक है। तो ये इन तीनों की डेफिनेशन हो गई। अब हम नेक्स्ट पॉइंट पढ़ेंगे। उसके बाद अब हम नेक्स्ट पढ़ने वाले हैं आरोग्य लक्षण। तो आरोग्य लक्षण क्या है, अपनी बुक पे आप उसी पेज पे देखेंगे स्वस्थ व्यक्ति के लक्षण, आरोग्य लिंगानी, सुश्रुतोक्त। तो ये सुश्रुत का श्लोक दिया गया है, समदोषः सम अग्निश्च समधातु मलक्रियः प्रसन्न आत्म इंद्रिय मनाः स्वस्थ इत्यभिधीयते। तो ये श्लोक आपको जरूर से याद होना चाहिए, ठीक है। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि आरोग्य होने के लक्षण क्या होते हैं, तो आप यही श्लोक लिखेंगे, समदोष सम अग्निश्च समधातु मलक्रियः प्रसन्न आत्मेन्द्रिय मनः स्वस्थ इत्यभिधीयते।
जिस व्यक्ति के दोष समान अवस्था में हो, अग्नि समान हो, धातुएँ सम प्रमाण में हो, मल की क्रियाएँ ठीक प्रकार से हो एवं आत्मा, इंद्रियाँ और मन प्रसन्न अवस्था में हो, वह व्यक्ति स्वस्थ कहलाता है। ठीक है, तो ये श्लोक आप याद कर सकते हैं क्योंकि ये इजी भी है और हम फर्स्ट ईयर से पढ़ते भी आ रहे हैं। तो समदोषः समअग्निश्च समधातु मलक्रियः प्रसन्न आत्म इंद्रिय मनाः स्वस्थ इत्यभिधीयते। तो ये हमने पढ़ा कि आरोग्य होने के लक्षण क्या होते हैं। ठीक है, इसके बाद एक और लिखा हुआ है जो चरक का है, पर वो वन लाइन श्लोक है तो मेरे हिसाब से वो ज्यादा ईजी है याद करना। ठीक है, फिर चरकोक्त में भी यही बोला गया है, सममांस प्रमाणस्तु समसन्हनो नरः दृढ़ेन्द्रियो विकाराणाम न बलेनाभिभूयते। शुक्तिपास आतपसः शीत व्यायाम संसः समपक्ता समजरः सममांस चयो मतः। ये चरक ने बताया है। ठीक है, तो इसमें वो क्या कहते हैं कि जिस व्यक्ति की मांस धातु समप्रमाण में हो, सममांस प्रमाणस्तु, जिस व्यक्ति की मांस धातु समप्रमाण में हो, सम सन्हनो नरः, शरीर का गाठन समान हो, ठीक है, जो दृढ़ शरीर का हो, कहने का मतलब ये है, दृढ़ेन्द्रियो विकाराणाम न बलेन अभिभूयते, इंद्रियाँ दृढ़ हो, दृढ़ेन्द्रिय इंद्रियाँ दृढ़ हो, रोगों का बल जिसे पराजित न कर सके, विकाराणाम न बलेनाभिभूयते, रोगों का बल जिस जिसे पराजित न कर सके। ठीक है, शुक्ति पास आतप सह शीत व्यायाम संसह, भूख शुक्ति भूख, पास प्यास, आतप सह धूप शीत एवं व्यायाम को सहन कर सके। जो क्या क्या सहन कर सके, भूख प्यास धूप शीत एवं व्यायाम को सहन कर सके। पाचन शक्ति सम हो, समपक्ता पाचन शक्ति सम हो, समजरह ठीक समय पर वृद्धावस्था आए, सममांस मांस आदि धातुओं का उपचय समान हो, वह व्यक्ति अनिंदनीय है अर्थात स्वस्थ है। तो ये तो हो गया श्लोक का मतलब। कहना क्या चाहते हैं ये? ये ये कहना चाहते हैं कि जिस व्यक्ति की मांस धातु समप्रमाण में हो, कि ऐसा व्यक्ति जिसकी मांस धातु जो है वो समप्रमाण में है, शरीर का गठन समान है, इंद्रियाँ दृढ़ हैं, रोगी का बल जिसे पराजित न कर सके, रोगों का बल जिसे पराजित न कर सके, भूख प्यास शीत व्यायाम वो सहन कर जाता है, पाचन शक्ति उसकी सम है, ठीक समय पर वृद्धावस्था आई एवं मांस आदि धातुओं का उपचय समान हो, वह व्यक्ति अनिंदनीय है अर्थात स्वस्थ है। तो वो क्या है? स्वस्थ है, मतलब कि वो आरोग्य है, ठीक है, उसको कोई रोग नहीं है। तो सेम उन्होंने सुश्रुत ने, पहला श्लोक हमने पढ़ा सुश्रुत का, जिसमें उन्होंने बोला समदोष समअग्निश्च समधातु मलक्रिय स्वस्थ। तो चरक ने बोला कि जिसमें मांस धातु संप्रमाण में मतलब सबने बोला वही है, बस उस बात को अलग अलग तरीके से कहा गया है, प्रेजेंट अलग अलग तरीके से किया गया है। ओके, तो उसके बाद फिर काश्यप का आता है। काश्यप का इतना इंपॉर्टेंट नहीं है, आप चाहे तो पढ़ सकते हैं, मैं इसकी हिंदी पढ़ देती हूँ आपके लिए। भोजन करने की इच्छा, खाए हुए भोजन का सुखपूर्वक पचना, मल मूत्र व वायु का उचित रूप से विसर्ग होना, शरीर में हल्कापन, प्रसन्न इंद्रिया, सुखपूर्वक सोना एवं जागना, शरीर में बल, वर्ण वायु का लाभ होना, मन की प्रसन्नता और अग्नि की समानता, ये आरोग्य व्यक्ति के लक्षण है तथा इन लक्षणों के विपरीत लक्षण अस्वस्थ व्यक्ति के होते हैं। ठीक है, तो ये काश्यप का था। फिर उसके बाद हमारा नेक्स्ट टॉपिक आता है स्वस्थ वृत्त प्रयोजनम। स्वस्थ वृत्त प्रयोजनम, तो उसमें अब हमारा पास यहाँ पर ये दिया हुआ है, मैंने हाईलाइट किया हुआ है, स्वस्थ वृत्त का प्रयोजन एवं महत्व। तो इसमें श्लोक क्या आता है, प्रयोजनम च अस्य स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम च। ये आप श्लोक याद कर सकते हैं, हम फर्स्ट ईयर से पढ़ते आ रहे हैं। ठीक है, तो इसमें क्या बोला है कि आयुर्वेद का प्रयोजन स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना, स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना एवं रोगी के विकार को शांत करना है। अतः स्वास्थ्य रक्षण आयुर्वेद का सर्वप्रथम एवं अति महत्वपूर्ण उद्देश्य है, जिसकी प्राप्ति स्वस्थ वृत्त द्वारा की जा सकती है। ठीक है, तो स्वास्थ्य रक्षण आयुर्वेद का क्या है, सर्वप्रथम एवं अति महत्वपूर्ण उद्देश्य है, जिसकी प्राप्ति स्वस्थ द्वारा हम कर सकते हैं। तो वही बोला उन्होंने, प्रयोजनम चा अस्य स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम च। ये जो कुछ श्लोक है ना, जैसे कि ये वाला समदोष सम अग्निश्च मल समधातु मलक्रिय, ये वाला एक ये प्रयोजनम चा अस्य, ये आपके टिप ऑफ द टंग पे होने चाहिए। ओके, ये आपको अच्छे से आने ही चाहिए। तो आप एक अलग से पेज पे लिख के उन्हें डेली रिवाइज कीजिए, डेली देखिए। उसके बाद आता है, ये होते हैं प्रयोजन, कि प्रयोजन क्या होता है स्वस्थ का प्रयोजन क्या है कि वो स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा कर सके। ओके, नेक्स्ट है धर्मार्थ काम, धर्मार्थ काम मोक्षाणाम आरोग्यम मूलमुत्तमम रोगस्तस्या अपहतरः श्रेयसो जीवतस्य च। ये चरक ने बताया है, ये ना भी याद हो तो चलेगा, बट ये वाला याद होना बहुत जरूरी है। तो धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष, इन चारों की प्राप्ति तभी संभव है जब व्यक्ति निरोग रहेगा, क्योंकि रोगी व्यक्ति, क्योंकि रोग व्यक्तियों के मुख के सुख व स्वास्थ्य को हर लेता है। क्योंकि जो रोग होगा, अगर रोग होगा व्यक्तियों को तो वो उसके सुख को और स्वास्थ्य को हर लेगा, मतलब कि मिटा देगा। अतः इन पुरुषार्थ चतुष्टयों की प्राप्ति के लिए स्वस्थ पालन आवश्यक है। पर पुरुषार्थ चतुष्टय क्या है, ये हमने सुश्रुत, ये सॉरी सुश्रुत कह रही हूँ मैं, चरक के सूत्र स्थान में पढ़ा था पुरुषार्थ चतुष्टय के बारे में। पुरुषार्थ चतुष्टय होते हैं ये धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। इन चारों की प्राप्ति तभी संभव है जब व्यक्ति निरोग होगा। ठीक है, तो उसके लिए स्वस्थ का पालन करना आवश्यक है। उसके बाद यहाँ और भी दे रखे हैं, ये भी चरक निदान स्थान का रेफरेंस है, ये भी श्लोक इतना इंपॉर्टेंट नहीं है पर हिंदी पढ़ सकते हैं। व्यक्ति को सभी कार्य छोड़कर सर्वप्रथम शरीर का पालन अर्थात स्वास्थ्य रक्षण करना चाहिए। व्यक्ति को सभी कार्य छोड़कर सर्वप्रथम शरीर का पालन अर्थात स्वास्थ्य रक्षण करना चाहिए, क्योंकि स्वस्थ रहने पर ही अन्य भावों की अन्य भाव हैं। यदि स्वास्थ्य ही ठीक नहीं होगा तो कुछ कार्य संभव नहीं होगा। उन्होंने बोला है कि सबसे पहले जरूरी है कि हम सर्वप्रथम शरीर का पालन करें, ठीक है, मतलब कि स्वास्थ्य की रक्षा करें, क्योंकि अगर स्वास्थ्य ही ठीक नहीं होगा तो फिर हम कुछ कर ही नहीं पाएंगे। हम डेली जो हमें काम करने हैं, जो हमें कार्य करने चाहिए, जैसे कि शास्त्र अध्ययन है ना, और जो भी हमें मतलब छोटे मोटे जो डेली के काम है वो हम नहीं कर सकते अगर हमारी स्वास्थ्य ही ठीक नहीं है, अगर हम ही ठीक नहीं है। तो सबसे पहला काम, सबसे महत्वपूर्ण काम, सर्वप्रथम सबसे इम्पॉर्टेंट काम यही है कि हम अपने स्वास्थ्य की रक्षा करें। अगर हम ठीक होंगे तभी हम कुछ काम कर पाएंगे, तभी हमारा जो ये शरीर है ये कुछ करने के समर्थ होगा। ओके, अब हमें जो नेक्स्ट टॉपिक पढ़ना है वो है W H O definition of health. W H O definition of health 1948। Health is a state of complete physical, mental and social wellbeing and not merely an absence of disease और इन्फर्मिटी। तो डब्ल्यू एच ओ ने ये कहा था कि हेल्थ का मतलब ये नहीं होता है कि आपको एब्सेंस है किसी डिजीज़ की, मतलब कि आप ये नहीं है कि आप कह रहे हैं कि मुझे बुखार नहीं है तो मैं हेल्दी हूँ, या मुझे किसी प्रकार का दर्द नहीं है तो मैं हेल्दी हूँ। पर हेल्थ का मतलब ये होता है कि आप फिजिकली, मेंटली और सोशली अच्छा फील कर रहे हैं, you are well. Okay, how you are well, physically, mentally and socially. तो ये तीन पॉइंट्स याद रखने हैं। अगर आपसे एग्जाम्स में पूछा जाता है तो आपको ये तीन टर्म्स मेंशन करनी बहुत जरूरी है, ठीक है। क्या कि health is a state of complete physical, mental and social wellbeing, ठीक है, and not merely an absence of disease और इन्फर्मिटी। तो इसके बाद आता है नेक्स्ट टॉपिक, आप सिलेबस में देखेंगे तो दिया हुआ है dimensions of health, physical, mental and social. तो dimensions of health, physical dimension क्या होता है? That all the organs of the body are of proportionate in size, कि जितने भी बॉडी में ऑर्गन्स हैं वो सभी एक अप्रोप्रिएट साइज के हैं, प्रोपोर्शनेट साइज के हैं। Okay, body well clothed with firm flesh, जो आपकी बॉडी है वो अच्छे से फ्लैश से कवर्ड है, मतलब कि शरीर में भरपूर मांस है। Good complexion, clear skin, Lustrous hair and bright eyes, जो कॉम्प्लेक्शन है वो बहुत अच्छा है, स्किन साफ है, हेयर बहुत अच्छे हैं और आँखें बहुत चमकदार हैं। गुड एपेटाइट, अच्छी भूख लगती हो आपको। Regular activity of bowels and bladder, आपको अच्छे से आपका पेट साफ होता हो, आपको यूरिन अच्छे से पास होता हो, कोऑर्डिनेटेड आपकी बॉडीली मूवमेंट्स हो, ओके, अच्छे से आप चल फिर पाते हो, साउंड स्लीप हो, आपको अच्छी नींद आती हो, pulse, BP, R R, exercise tolerance are normal and according to the age and sex. तो जो पल्स है, बीपी है, एक्सरसाइज टॉलरेंस है, सब नॉर्मल है according to what is your age and sex. तो सेक्स और एज के अकॉर्डिंग आपका जो भी बेसिक uh, जो भी आपके क्राइटेरियाज है, जैसे कि आपकी पल्स, बीपी, एक्सरसाइज टॉलरेंस, सब नॉर्मल होना चाहिए, ठीक है। तो ये किसके अंडर आता है? ये आता है फिजिकल डायमेंशन के अंदर। तो फिजिकल डायमेंशन के अंदर अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि W H O definition of health बताइए और उसके बाद डायमेंशन ऑफ हेल्थ बताइए, तो आपको W H O definition of health लिखनी है कि हेल्थ जो होती है वो is a state of complete physical, mental and social wellbeing and not merely an absence of disease. उसके बाद डायमेंशन ऑफ हेल्थ में आप तीन मेंशन करेंगे, फिजिकल, मेंटल एंड सोशल, ठीक है। तो तीन है, फिजिकल, मेंटल एंड सोशल। तो फिजिकल में आप क्या लिखेंगे कि जितने भी ऑर्गन्स हैं बॉडी के वो अच्छे खासे प्रोपोर्शनेट साइज में हैं, बॉडी अच्छे से फ्लैश से कवर्ड है, स्किन अच्छी है, हेयर अच्छे हैं, आईज अच्छी हैं, भूख अच्छी लगती है, हाँ, अच्छे से आपका बावल क्लियर होता है, ब्लैडर ब्लैडर अच्छे से क्लियर होता है, उसके बाद आपका बॉडली मूवमेंट्स अच्छी हैं, नींद अच्छी आती है, बीपी, पल्स सब सब एकदम ओके है, ठीक है। उसके बाद आपको बताना है मेंटल डायमेंशन। तो मेंटल डायमेंशन में हम क्या बताते हैं कि a state of harmony between oneself and the others, एक स्टेट ऑफ हार्मनी हो, मतलब कि एक सद्भावना हो उसकी खुद से और दूसरों से। A coexistence between the realities of self and that of the other people and that of the environment, और उसको रियलाइजेशन uh, हो खुद के साथ, दूसरों लोगों के साथ और एनवायरनमेंट uh, के प्रति भी, ठीक है। Free from internal conflicts, he is not at war with himself. वो इंटरनल uh, कॉन्फ्लिक्ट से दूर हो, मतलब उसे खुद से चिड़न ना हो, खुद इरिटेशन ना होती हो, ठीक है। तो वो फ्री हो इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट से, उसे अंदर ही अंदर कोई बात खाती ना रहती हो, ऐसे करके जो इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट्स होते हैं वो उसे ना हो, खुद से ही ना लड़ रहा हो, ठीक है, कि मुझे ऐसे नहीं ऐसे करना चाहिए, वैसे नहीं ऐसे होना चाहिए, तो वो चिड़चिड़ापन नहीं होना चाहिए। तो he should be free from internal conflicts, he is not at war with himself. Well adjusted with others, दूसरों के साथ अच्छे से एडजस्ट कर लेता हो, सर्चेस फॉर आइडेंटिटी, अपनी एक पहचान ढूंढता हो, has a strong sense of self esteem, खुद की उसमें एक सेल्फ एस्टीम हो, एक सेल्फ रिस्पेक्ट हो खुद के लिए, faces problems and tries to solve them intelligently, उसको दिक्कतें भी आती हों पर उसे वो अच्छे से सॉल्व करता हो। ऐसा ना होता हो कि उसके सामने प्रॉब्लम्स आती हो तो कहता हो मेरे साथ ही ऐसा क्यों होता है, मैं सबसे ज़्यादा परेशान हूँ, भगवान मुझे ही सारी दिक्कतें देता है, तो उसे ये सब नहीं फील करना चाहिए। उसे हमेशा प्रॉब्लम्स को फेस करना चाहिए और उन्हें अच्छे से सॉल्व भी करना चाहिए इंटेलिजेंटली, ओके। तो मेंटल डायमेंशन में आता है कि एक इंसान को अपना हेल्थ मेंटेन करने के लिए, अपना मेंटल हेल्थ मेंटेन करने के लिए क्या क्या पैरामीटर्स होने चाहिए। एक पहली बात कि उसका बैलेंस होना चाहिए अपने साथ, अपने दूसरे दोस्तों के साथ और इन्वायरमेंट के साथ। एक अच्छा बैलेंस होना चाहिए, एक हारमोनी के साथ रहना चाहिए। फिर उसको इंटरनल कॉन्फ्लिक्ट से फ्री होना चाहिए, ठीक है, और अच्छे से एडजस्ट कर लेता हो, वेल एडजस्टेड होना चाहिए दूसरों के साथ, अपनी आइडेंटिटी ढूंढता हो, सेल्फ एस्टीम हो खुद की, और प्रॉब्लम्स आए भी तो उन्हें अच्छे से सॉल्व करता हो, परेशान ना होता हो, तो वो होता है एक मेंटली हेल्दी पर्सन। ओके, फिर आता है सोशल डायमेंशन। तो सोशल डायमेंशन में हमने क्या पढ़ा? Harmony and integration with the individual, between each individual and other members of the society और environment in which they live. Social dimension होता है कि उसमें एक सद्भावना हो और वो मिलजुल के रहता हो सबके साथ। जब वो सबके साथ हो तो सबके साथ मिलजुल के रहता हो, अपने साथ भी उसको मतलब हमेशा अच्छा ही लगता हो, तो हार्मनी हो, एक सद्भावना हो अपने लिए भी और दूसरों के लिए भी। Harmony and integration with the within the individual, individual के अंदर होनी चाहिए, बिटवीन ईच इंडिविजुअल, हर एक के बीच में होनी चाहिए, and other members of the society और दूसरे मेंबर्स के लिए भी होनी चाहिए, और environment in which they live in, और जहाँ पे वो रहता है उन सबके लिए उसको एक सद्भावना और मिलजुल के रहने वाला भाव होना चाहिए। It is ability to see oneself as a member of large society, और उसके अंदर एबिलिटी होनी चाहिए कि वो खुद को देखे as a member of large society कि मैं इस बड़े समाज का एक हिस्सा हूँ, उसमें ये फीलिंग होनी चाहिए, ठीक है। तो हमें तीन ही डायमेंशंस पढ़नी है, बुक के अंदर दो और दे रखी हैं, spiritual and other dimensions which are not needed, क्योंकि सिलेबस में तीन ही दे रखी है तो, तो हम तीन ही पढ़ेंगे। We will stick to the syllabus, जिसमें लिखा है dimensions of health, physical, mental and social. तो हमने फिजिकल पढ़ लिया था, ठीक है, तो हमने फिजिकल पढ़ लिया था कि उसके ऑर्गन्स प्रोपोर्शनेट साइज के होने चाहिए, चलना फिरना उसका सही होना चाहिए, bodily movements, sound sleep, bowel, bladder अच्छे से क्लियर होना चाहिए, कॉम्प्लेक्शन अच्छा होना चाहिए, क्लियर स्किन होनी चाहिए, hair, eyes and all that stuff, and जो बॉडी है वो अच्छे से फर्म फ्लैश से कवर्ड होनी चाहिए, बीपी, पल्स वगैरह सब नॉर्मल होना चाहिए। ये होता था फिजिकल डायमेंशन हेल्थ का। फिर उसके बाद मेंटल डायमेंशन की उसमें हार्मनी होनी चाहिए, ठीक है, सबके साथ एक बैलेंस के साथ रहे वो और अच्छे से एडजस्टेड हो सबके साथ, free from internal conflicts, searches for identity, has a strong sense of self esteem, faces problems and tries to solve them nicely, intelligently. Social dimension होना चाहिए कि हार्मनी के साथ रहे, इंटीग्रेशन के साथ रहे सबके साथ, खुद के साथ, एनवायरनमेंट में जहाँ पे भी रह रहे हैं उन सबके साथ, और उसको खुद को एक मेंबर की तरह देखना चाहिए, एक लार्ज सोसाइटी का पार्ट की तरह देखना चाहिए। ओके, तो यहाँ पे हमारा ये वाला टॉपिक भी खत्म हो जाता है। नेक्स्ट एक लास्ट टॉपिक बचा है इस फर्स्ट पॉइंट का, जो कि है concept of wellbeing, objective, subjective, standard of living and quality of life. ये अब हम देखेंगे। तो ये लास्ट टॉपिक है।
फर्स्ट पॉइंट का, जो कि है concept of well being. Well being of an individual और group of individuals have objective and subjective components. तो जो वेलबींग होती है एक इंडिविजुअल की या फिर ग्रुप ऑफ इंडिविजुअल्स की, उसमें दो तरीके के कंपोनेंट्स आते हैं, एक ऑब्जेक्टिव एक सब्जेक्टिव कंपोनेंट्स। ठीक है, तो आप ऐसे देखो कि जो कंसेप्ट ऑफ वेलबींग है उसमें से दो निकलते हैं, एक आता है आपका ऑब्जेक्टिव और एक आता है आपका सब्जेक्टिव। ठीक है, तो कंसेप्ट ऑफ वेलबींग जो होता है वो दो तरीके से होता है, एक ऑब्जेक्टिव और एक subjective. Wellbeing of an individual और group of individuals have objective and subjective components. The objective components are generally known by the term standard of living or level of living. The subjective components of well-being is referred to as quality of life. तो ऑब्जेक्टिव में क्या-क्या आता है हमारे पास? ऑब्जेक्टिव में आता है हमारे पास standard of living, standard of living. और सब्जेक्टिव में क्या आता है? क्वालिटी, क्वालिटी ऑफ लिविंग। तो दो तरीके से हो गया कंसेप्ट ऑफ वेलबींग। अगर आपसे पेपर में पूछा जाए तो सबसे पहले आप बोलेंगे कि concept of wellbeing, uh, is having two components, one objective and other subjective component. So the objective components comprises of standard of living or level of living and subjective component comprises of quality of living. ठीक है, तो ये आपकी छोटी सी डेफिनेशन हो गई कंसेप्ट ऑफ वेलबींग की। उसके बाद आता है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग होता क्या है भैया? तो standard of living according to W H O, income and occupation, standard of housing, sanitation and nutrition, the level of provision of health, education, recreation and other services may all be used individually as measures of socio-economic status and collectively as an index of the standard of living. तो स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग का मतलब होता है कि वो सारे खर्चे जो कि आपके सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस में एड ऑन होते हैं, जैसे कि सैनिटेशन, न्यूट्रिशन, खाना पीना, एजुकेशन, हाँ, हाउसिंग, हेल्थ सर्विसेज, ये सब, ऑक्यूपेशन, ये सब आता है आपके स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में। ऐसे सारे खर्चे जो कि आपके सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस को बढ़ाते हैं, ठीक है, अ, उसे बोलते हैं हम स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। इसी का एक पार्ट है, अ, लेवल ऑफ लिविंग, जो कि होता है the parallel term for standard of living used in UN documents is level of living. It consists of 9 components. इसमें हम डायरेक्टली बता दिया गया है कि 9 कंपोनेंट्स बोले गए हैं: health, food consumption, education, occupation, working conditions, housing, social security, clothing, recreation, leisure and human rights. तो ये सारे लेवल ऑफ लिविंग में आते हैं। In short, everything that adds on to your socio economic status like education, recreation, other services, nutrition, sanitation, housing, ये सब मिलजुल के किसमें आता है? स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग में, which is an objective component, which is an objective component of concept of wellbeing. ये याद रखना है, ठीक है।
हमें ये याद रखना है कि concept of wellbeing, objective, subjective, objective में आएगा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग, ठीक है। ऐसे याद कर सकते हो कि ऐसी सारी ऑब्जेक्ट्स जो कि यूज होती है आपके, अ, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग को बढ़ाने में, उसे बोलते हैं ऑब्जेक्टिव। ओके, ऐसे ही सब्जेक्टिव होता है क्वालिटी ऑफ लिविंग, जो बचा हुआ वो उसमें आ गया। सब्जेक्ट क्या है आपका? Quality of living, quality of life. Quality of life was defined by WHO as the condition of life resulting from the combination of the effect of complete range of factors such as those determine, determining the health, happiness, education, social and intellectual attainments, freedom of action, justice and freedom of expression. तो क्वालिटी ऑफ लाइफ होता क्या है? क्वालिटी ऑफ लाइफ होता है वो कंडीशन ऑफ लाइफ जो कि रिजल्ट करती है from the combination of effect of range of factors, जैसे कि health, happiness, education, social, intellectual, freedom of expression, freedom of action, इन सबसे जो भी आपका रिजल्टिंग कंडीशन जो बनती है उसे बोलते हैं क्वालिटी ऑफ लाइफ। जैसे कि जो भी आपने पैसा खर्च किया आपकी एजुकेशन पे, आपकी हाउसिंग पे, है ना, आपकी सैनिटेशन पे, आपकी न्यूट्रिशन पे, उन सब के रिजल्ट में जैसी ज़िंदगी आप जी रहे हैं, जैसी कंडीशन में आप रह रहे हैं, वो डिटरमाइन करता है आपकी क्वालिटी ऑफ लाइफ को। A recent definition of quality of life is as follows: a composite measure of physical, mental and social well-being as a perceived by each individual or group of individuals, that is to say happiness, satisfaction and gratification as it is experienced in such life concerns as health, marriage, family work, financial situation, educational opportunities, self-esteem, creativity, belongingness and trust in others. तो, अ, इन शॉर्ट हमें ये बताना है कि कंसेप्ट ऑफ वेलबींग क्या होता है, वो दो पार्ट्स में डिवाइडेड है, ऑब्जेक्टिव और subjective. Objective is standard of living, subjective is quality of life. अब जो, अ, स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग है उसमें क्या होता है कि वो सारी चीज़ें जो कि एड ऑन करती हैं सोशो इकोनॉमिक स्टेटस को बढ़ाने में, ठीक है, उसे हम बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग। और क्वालिटी ऑफ लाइफ वो होती है कि जो भी हमने चीज़ें लगाई, जैसे कि एजुकेशन पे, हेल्थ पे, है ना, और, अ, सैनिटेशन पे, हाउसिंग पे, न्यूट्रिशन पे, इन सबको लगाने के बाद जो हमारे पास लिविंग कंडीशन बनती है, जो हम उसमें एक अपनी अच्छी लाइफ बनाते हैं, क्वालिटी ऑफ लाइफ बनाते हैं, वो डिटरमाइन करता है कि हम कैसे जी रहे हैं, अ, इन शॉर्ट। तो that is called quality of life. वही लिखा है, quality of life was, uh, the condition of life resulting from the combination of the effect of the complete range of factors जो भी हमने फैक्टर्स यहाँ पढ़े थे, सैनिटेशन, हाउसिंग, इन सबसे जो रिजल्टिंग कंडीशन में हम लाइफ जी रहे हैं, that is the quality of life. Okay, so ये होता है concept of wellbeing. I hope आपको समझ आया होगा और हमने आज की इस लेक्चर में ये पूरा का पूरा पॉइंट कवर कर लिया है सिलेबस का। आने वाले लेक्चर्स में हम सारा सिलेबस कवर करेंगे फटाफट। और I hope you like the video and, uh, अगर आपको सब समझ आया तो please do like, share and comment. Thank you. तो अब मैं सम अप करूंगी कि जो भी हमने आज पढ़ा, तो हमने पढ़ा स्वस्थ एवं स्वस्थ की परिभाषा, जिसमें कि हमने ये पढ़ा कि, अ, स्वस्थ जो व्यक्ति विकार रहित अवस्था में होता है, अ, उसे हम स्वस्थ कहते हैं, और जो स्वस्थ व्यक्ति के भाव होते हैं उसको स्वास्थ्य कहते हैं। ठीक है, तो जो भी स्वस्थ व्यक्ति के भाव होते हैं उसे हम क्या कहते हैं, स्वास्थ्य कहते हैं। ऐसी स्वस्थ वृत्त क्या होता है, तो मैंने आपको बताया कि इसका संधि विच्छेद कीजिए। तो जो भी हम वृत्त अपनाते हैं, जो भी हम व्यवहार, आहार, विहार अपनाते हैं स्वस्थ रहने के लिए, उसे हम स्वस्थ वृत्त कहते हैं। ठीक है, तो बस उसी को ही एक्सप्लेन किया गया है आगे श्लोक में, स्वस्मिन स्थाने स्वस्मिन कर्माणि स्वस्वरूपे स्थीयते तत् वृत्तम स्वसितम, कि हम ऐसा कोई भी आहार विहार जो व्यवहार, व्यवहार करते हैं, जैसे कि दोष धातु मल जो होते हैं अपने स्थान पर रहते हैं, अपने ही कर्म करते हैं, प्राकृतिक रूप में रहते हैं, और उसे ही हम बोलते हैं स्वस्थ वृत्त। ठीक है, तो ये हो गया हमारे तीन खत्म। उसके बाद हमने पढ़ना था स्वस्थ वृत्त के आरोग्य के लक्षण क्या होते हैं। तो आरोग्य के लक्षण में समदोष, समअग्निश्च, समधातु मलक्रिय, प्रसन्न आत्म इंद्रिय मनः स्वस्थ इत्यभिधीयते। तो जो भी होता है जिसमें कि समदोष होते हैं, समअग्नि होती है, समधातु होती है, मलक्रिय बढ़िया होती है और प्रसन्न आत्म इंद्रिय मन होता है जिसका, उसी को हम स्वस्थ कहते हैं, वो आरोग्य होता है। ऐसी चरक का भी श्लोक आता है, उसमें उन्होंने यही बताया है कि जिस वही यही सब बात बताई गई है स्वस्थ व्यक्ति के लिए। काश्यप का इंपॉर्टेंट नहीं है। उसके बाद हमने स्वस्थ का प्रयोजन पढ़ा था। प्रयोजन में हमने यही पढ़ा था कि प्रयोजनम च अस्य स्वस्थस्य स्वास्थ्य रक्षणम आतुरस्य विकार प्रशमनम च। जो व्यक्ति आयुर्वेद का प्रयोजन यही है कि स्वस्थ व्यक्ति के स्वास्थ्य की रक्षा करना और रोगी के विकार को शांत करना, ये क्या होता है, प्रयोजन होता है। ठीक है, उसके बाद, अ, स्वस्थ का प्रयोजन ये भी है कि हमें पुरुष, अगर हमें पुरुषार्थ चतुष्टयों की प्राप्ति करनी है तो उसके लिए हमें स्वस्थ का पालन करना आवश्यक है। और ये पुरुषार्थ चतुष्टय क्या है, धर्म, अर्थ, काम, मोक्ष। ठीक है, इनकी प्राप्ति हम तभी कर सकते हैं जब हम स्वस्थ होंगे। ओके, उसके बाद हम आ जाएंगे इस पे डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन क्या थी हेल्थ की। तो डब्ल्यू एच ओ की डेफिनेशन हेल्थ की वही है कि health is a state of complete physical, mental and social wellbeing, not merely an absence of disease. उसके बाद डायमेंशन ऑफ हेल्थ में तीन आ जाती हैं, फिजिकल, मेंटल एंड सोशल। ठीक है, कि हमें फिजिकली कैसे फिट रहना है, मेंटली कैसे फिट रहना है और सोशली कैसे फिट रहना है, उसके मैंने आपको पॉइंट बता दिए थे। उसके बाद हमें पढ़ना है कंसेप्ट ऑफ वेलबींग, ये हमने अभी डिस्कस किया। ऑब्जेक्टिव और सब्जेक्टिव। ऑब्जेक्टिव होता है कि हम ऐसे ऑब्जेक्ट्स ऐड करें जिससे कि हमारा स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग बढ़े। ये ट्रिक है इसको याद करने की कि ऑब्जेक्टिव में फॉल करता है स्टैंडर्ड ऑफ लिविंग।
तो ऑब्जेक्टिव सब्जेक्टिव ओके उसमें स्टैंडर्ड ऑफ़ लिविंग और क्वालिटी ऑफ़ लिविंग उसके बाद स्टैंडर्ड ऑफ़ लिविंग जो भी हम चीज़ें ऐड ऑन करते हैं, जिससे कि हमारा सोशियो इकोनॉमिक स्टेटस बढ़ता है वो, और क्वालिटी ऑफ़ लाइफ होती है जो हम जीते हैं उन फैक्टर्स के ऐड ऑन होने से that is the quality of life that we live तो ये हमारा हो गया पूरा complete first point I hope आपको बहुत अच्छे से समझ आया होगा। एंड अब हम मिलेंगे अगले लेक्चर में, जिसमें कि हम डिस्कस करेंगे दिनचर्या के ये सभी points hope you like the video share like subscribe and comment और आपको अगर कुछ ना समझ आया हो तो आप नीचे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। Thank you so much.